किस मायने में कहते हैं? क्या इलेक्शंस हुए? क्या हमारी पसंद की सरकार है? नहीं, राइट? आज जब एक पर्टिकुलर पार्टी ने प्रोटेस्ट किया तो 144 नहीं लगा।
प्रेस क्लब में आज।
बिल्कुल, तब 44 तो नहीं लगा। जब मेरे राजपूत सभा के भाई के जो वहाँ बैठे हुए थे, जब उन्होंने छुट्टी की मांग की, तब तो पाँच मिनट नहीं लगे 144 लगाने में, तब तो पाँच मिनट नहीं लगे इनको मारपीट करने में। क्या वो सही था? Do you call this democracy? नहीं। सात दिन राजपूत भाइयों को इन्होंने जेल में रखा, राइट, कठुआ जेल में। क्या किया था उन्होंने? उन्होंने सिर्फ इतना बोला, इलीगल टोल को आप हटाइए। तो ये कौन सी डेवलपमेंट है? इलीगल चीज़ को इलीगल बोलने पे अगर आप जेल में डाल रहे हैं तो sir this is what happened in Saddam Hussein का रिजीम। तो ये कहाँ से डेमोक्रेसी होगी? हमारी तो डेमोक्रेसी है ही नहीं। आप इलेक्शन कराइए, अगर आप ही जीत के आते हैं तो well and good, at least कहने को तो होगा कि हाँ हमने अपनी पसंद से आपको लाया है, ऐसे तो आप हमारे सर पे चढ़ के बैठे हुए हैं। सर एक चीज़ ओवर होती है।
चोरियों की वारदातें लगातार बढ़ रही हैं और अब तो हाई कोर्ट से भी चोरियों के मामला सामने आते रहते हैं। आपने भी एक दो बार जो है वो शेयर किए थे। अभी कुछ दिन पहले आपकी गाड़ी के साथ भी छेड़छाड़, हाँ, तो ये क्या कारण है, लगातार क्यों ये बढ़ोतरियाँ हो रही हैं चोरी?
टायर स्लैश हो गया। हाँ। सर यहाँ अब इस पॉइंट पे मैं एक ऐसी बात बोलने जा रही हूँ जिसमें हो सकता है काफ़ी वकील भी मेरे अगेंस्ट हो जाए। जो हमारे यहाँ का नीचे कैमरास प्लेसमेंट है वो स्ट्रेटेजिक नहीं है। अगर एक पूरा एरिया है 360 डिग्री तो I am suppose to put a camera on four sides, right? लेकिन यहाँ कैमरा सिर्फ एक साइड में है, बाकी का साइड खाली है। अब उस साइड में जब पार्किंग ख़त्म हो जाएगी तो पीछे के साइड में ही बाकी गाड़ियाँ लगाएंगी, राइट? जब वो अंडर सर्वेलेंस नहीं है तो गलती किसकी है? बार टीम की। इस बात को लेके काफ़ी वकील मेरे अगेंस्ट हो जाएंगे, पर bar team is not doing up to the mark, it's not doing its work up to the mark, it has to step up.
हुआ। आप देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज अहमद डैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं Advocate Anna Durani जी। हमेशा चर्चाओं में रहती हैं, जहां पे भी कुछ गलत दिखता है सोशल मीडिया के माध्यम से, डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से, कंप्लेंट्स के माध्यम से, पीछे नहीं हटती हैं। और बहुत सारे लोग हैं, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन में है, चाहे और कोई है, सिविल में है, नाराज़ भी रहते हैं इनसे कि यार हमेशा अपोजिशन में रहना ही इनको पसंद क्यों है। बातचीत करेंगे। मैम, स्वागत है आपका news sehar India.
Thank you sir, God bless you.
Ma'am, आपको हम जब भी देखते हैं, अगर आपका सोशल मीडिया अकाउंट भी देखा जाए या वैसे भी आप मतलब हमेशा ही अपोजिशन में ही ज़्यादातर रहती हैं, क्या दिक्कत क्या है आपको? आपको सिस्टम से क्या दिक्कत है? जो काम अच्छे हो रहे हैं वो नहीं आपको अच्छे लगते हैं, क्या दिक्कत?
सर देखिए, मेरा एक मानना है, stronger the opposition weaker the operation.
ऑपोजिशन जितना स्ट्रांग होगा, ऑपरेशन जो लोगों का होगा उतना कम होगा। अब जितने अच्छे काम हो रहे हैं उसमें कोई लेना देना नहीं है, that is good, क्योंकि वो उनकी ड्यूटी है, that is their job, right.
hmm. कोई ऐसा नहीं कर रहे हैं।
कोई एहसान नहीं कर रहे, बिल्कुल। मैं वकील हूँ, अगर मैं अपने क्लाइंट के लिए केस जीतूँ तो मैंने एहसान तो किया नहीं, क्योंकि मैंने पैसे लिए, ठीक है।
हम्म।
अब उसके लिए एक thank you बोले तो समझ में आ जाए, अगर वो बार बार मुझे कहेगा नहीं नहीं you done a good job, अगर मेरे से कभी कोई गलती हो जाती है उसमें भी कहेगा you done a good job, तो उससे क्या होगा, मैं और गलतियाँ करूँगी, राइट। ऐसा ही सिस्टम में भी होता है। जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है, if you are doing something you are getting paid for it, you are not doing a charitable purpose work, right. और अगर आप कोई गलती करते हैं तो उसके लिए लोगों का बोलना बहुत ज़रूरी होता है ताकि उनको समझ में आए कि वो गलती है। अब जैसे मैं आपको बताती हूँ, फॉर एग्जांपल रोड्स है, राइट, जहाँ रोड्स ख़राब है, खुद तो कमिश्नर साहब जाके देखेंगे नहीं, पूरे चौबीस घंटे का मुआयना करेंगे नहीं जम्मू में, तो उनको थ्रू लोग ही पता चलेगा कि रोड कहाँ ख़राब है, कहाँ थोड़ा सा डिलिंक्वेंसी हो गई है काम में। तो लोगों का ये फ़र्ज़ बनता है कि आगे आए, बोले। हमने तलवार नहीं रखी किसी के सर पे, हमने सिर्फ इतना बोला कि हमने रोड टैक्स दिया है, आप उस पर्टिकुलर रोड को ठीक कीजिए।
हम्म।
Am I wrong? No. तो अगर किसी को खिलाफ होना है,
लेकिन लोगों को लगता है कि लोगों को लगता है कि आप गलत कर रहे हो, गलत बोल रहे हो, हर छोटी सी चीज़ को आप मतलब हाईलाइट कर देते हो।
सर देखिए, जिसके साथ गुजरता है उसको पता होता है, ठीक है। ये बदकिस्मती है, मैं थोड़ा सा इसको चेंज करके बोलती हूँ अपना आंसर। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमारी कंट्री में एजुकेशन की बात कोई नहीं करता। आप लिटरेसी भी छोड़ दीजिए, हम एजुकेशन पे ही आते हैं, एजुकेशन की बात कोई नहीं करता। हमारे नेता whenever they talk about elections, manifestos, हमने ये किया, हमने वो किया, कभी आपने किसी भी नेता स्पेशली जम्मू में सुना हमने एजुकेशन के लिए कुछ किया? कभी किसी ने बोला मैंने एक एक्स्ट्रा कॉलेज बनाया, या मैंने इसरो के साइंटिस्ट्स को यहाँ लाके बोला कि आप यहाँ बच्चों को लेक्चर दीजिए थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, कभी सुना? कभी नहीं। यहाँ एजुकेशन पे क्यों नहीं ये लोग जोर डालते हैं? अब क्या होता है जब एजुकेशन कम हो जाती है, अगर आप एजुकेशन तो अगर देंगे लोगों को तो क्या होगा, लोग हक मांगेंगे अपना।
हम्म।
इन्होंने वो फैक्टर हटा दिया एजुकेशन का, तो लोगों उस हक से वंचित है। उनको नहीं पता है कि हमारी आवाज़ क्या है, हमारे हक क्या है और हम किसके लिए पूछ सकते हैं, राइट।
हम्म।
अब क्या होता है, जैसे रोड्स है, हमने रोड टैक्स दिया, बिजली है, हमने बिजली का पैसा दिए, करेक्ट, पानी है, पानी का भी पैसा दिया है, हालांकि पानी तो फ्री में होना चाहिए, it's available freely, कल को हवा में भी टैक्स लगा देंगे, you never know, right.
हम्म।
तो ये चीज़ें जिसका हमने पैसा दिया है और हमको नहीं मिल रही है और हम आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, तो बेवकूफ़ कौन? हम। उसके बाद अगर लोगों को लगता है, एडमिनिस्ट्रेशन को लगता है, या किसी भी सिविल सोसाइटी में किसी को भी लगता है कि मैं अ, हमेशा ऑपोजिशन में रहती हूँ या मैं गलत हूँ, मोस्ट welcome.
You can not change one thousand opinions, you have to walk on your own way. बाकी जो जुड़ता है साथ में ठीक है। अगर किसी को लगता है कि I am not reasonable, तो ठीक है, आप अपना रीज़न ढूंढिए, अपना कीजिए। मुझे तो लगता है कि I am reasonable. जहाँ मेरी गलती होती है I would say sorry, जहाँ मेरी गलती नहीं है I would never say sorry.
Anna ji, सरकार इतना कुछ तो करती है लोगों के लिए। अगर हम बात करें फ्री राशन की, फ्री राशन दे रही है, रिजर्वेशन दे रही है, फॉरेस्ट राइट एक्ट दे रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी भी जो लोग वंचित हैं रिजर्वेशन से, अगर हम रजौरी पुंछ पहाड़ी कबीला एथनिक ग्रुप की बात करें, अभी उस पर भी एक जंग सी छिड़ी हुई है। गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के लोग चाहते हैं कि एसटी उनको उसमें शामिल ना किया जाए और सरकार कहती है उनके साथ बड़ा जुल्म जाती हुई है, उनको रिजर्वेशन दे रही है।
हम्म।
तो ये क्या लोगों के काम नहीं हो रहे हैं?
हाँ, अब जैसे एक जंग छिड़ी है जिसमें एक ग्रुप कह रहा है कि रिजर्वेशन होनी चाहिए, दूसरा ग्रुप कह रहा है कि रिजर्वेशन नहीं होनी चाहिए। This is for the courts to settle, this is for the people to settle, this is for the parliament to settle, right? ये ऐसा मुद्दा है जो हर किसी को अफेक्ट नहीं कर रहा है। मेरे मुद्दे हैं basics in a life line of a country. खाना, पीना, रहना, हेल्थ केयर, एजुकेशन, ये सबको मिलनी चाहिए, चाहे कोई पहाड़ी हो या कश्मीरी पंडित हो, मुस्लिम हो, डोगरा हो, कोई भी हो। Everyone has a right to good road access, correct? Education, हर किसी को हक है एजुकेशन। सर जब आज हम एजुकेशन शुरू करेंगे ना, तब दस पंद्रह साल के बाद हमको साइंटिस्ट मिलेंगे और दूसरा चंद्रयान जाएगा। अगर आज हम बैठ के सिर्फ फाउंटेन और पानी का और ये सब देखेंगे ना, तो आगे से जम्मू से कोई साइंटिस्ट नहीं जाएगा। फिर ऐसा नहीं होता। सबसे पहले जहाँ तक मुझे लगता है, आप रिजर्वेशन अगर दे रही है government, that is good, again that is their job, क्योंकि उनके मैनिफेस्टो में था कि हम लोगों के लिए काम करेंगे। They are not doing any charity, ये उनका काम है। They are getting paid for it, they are getting extra much more than what they deserve actually, उनको ज़्यादा मिल रहा है।
फ्री फ्री राशन जो लोगों को दे रहे हैं और पाँच साल आगे और फ्री कर दिया।
हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं देना चाहिए अगर किसी को ज़रूरत है तो। ये सर देखिए, हमारा एक वोटर आईडी बनता है। Voter ID means that is our identity. मेरा नाम अन्ना दुरानी है, मैं कश्मीरी पंडित हूँ, ये मेरी आइडेंटिटी नहीं है। मेरी आइडेंटिटी है जो वोटर आईडी में मेरा नाम लिखा हुआ है अन्ना दुरानी, उसके हिसाब से मेरी पहचान है। अदरवाइज अगर मैं यहाँ चलूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, राइट? उस वोटर आईडी के हिसाब से मैं एक कंट्री की सिटीज़न हूँ और जब मैं गवर्नमेंट चूज़ करती हूँ तो गवर्नमेंट का काम है मेरी प्रोटेक्शन। अब उसको मेरी प्रोटेक्शन के लिए फ्री राशन देना पड़े, मेरी सबसिस्टेंस के लिए फ्री पानी देना पड़े, that is the job of the government to do it. इसमें वो किसी पे एहसान नहीं कर रहे ऐसा।
अभी क्या बदलाव आप जे एंड के में देख रहे हैं पाँच अगस्त 2019 के बाद की अगर हम बात करें, पहले तो बहुत कुछ कहा जाता है, कुछ कहते हैं कि अच्छा था, कुछ कहते हैं काफ़ी ज़्यादतियाँ होती थी जम्मू कश्मीर के साथ। उसके बाद में क्या बदलाव आप देख रहे हैं? क्या लोगों को उनके हक हकूक़ मिल रहे हैं? क्या डेवलपमेंट सही मायनों में हो रही है? क्या बदलाव देख रहे हैं आप?
सर मैं फिर से I divide this answer into two parts. First of all, जो हमारी बेसिक एमिनिटीज़ हैं वो हमको मिल नहीं रही।
Electricity is not getting provided twenty four hours a day.
आज भी नहीं।
आज भी नहीं। आपके घर में है चौबीस घंटे इलेक्ट्रिसिटी? नहीं, मेरे वहाँ तो नहीं है। दिन में लाइट्स ऑन होती हैं, स्ट्रीट लाइट्स ऑन होती है, रात को बंद होती है। कितने एरियाज़ हैं जहाँ स्ट्रीट लाइट्स कवर नहीं कर रही हैं, right? Whose job is that? Government. मेरा जॉब नहीं, मेरा जॉब है सिर्फ उनको ये बताना कि इस पर्टिकुलर एरिया में लाइट नहीं है, राइट? क्योंकि जो एलजी साहब है वो कहते हैं कि हमारे पास पावर नहीं है, हम पावर बाहर से ख़रीद रहे हैं। अगर आप पावर बाहर से ख़रीद रहे हैं तो दिन को आपकी लाइटें कैसे जल रही हैं? जो गरीब लोग हैं उनका पचास लाख का बिल आ रहा है, सब पचास लाख इंडस्ट्रीज़ का आता है, घरों का पचास लाख नहीं आता। और जो इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट वाले हैं वो कहते हैं पहले आप बिल भरिए, उसके बाद हम देखेंगे कि आपका मतलब कैसे इसको रिजॉल्व करना है। एग्जाम्पल सर, मेरा बिल अगर पचास लाख आ जाए, आपको लगता है मेरे पास पचास लाख होंगे कि मैं पहले दूं और उसके बाद रिजॉल्व होगा? I don't have fifty lakhs, मैं कहाँ से लाऊंगी? I panic like a normal person. तो ऐसी बात नहीं है, मेरा फिर से वही मानना है, जो बेसिक कम्युनिटीज़ हैं पहले वो पूरी होनी चाहिए, उसके बाद जितना भी आपको फाउंटेन लगाना है, लाइट लगानी है, that is secondary. पहले राशन, घर का पेंट सेकंड, फिर दूसरा आ जाता है डेवलपमेंट। डेवलपमेंट आप किस मायने में कहते हैं? क्या इलेक्शंस हुए? क्या हमारी पसंद की सरकार है? नहीं, राइट? आज जब एक पर्टिकुलर पार्टी ने प्रोटेस्ट किया तो 144 नहीं लगा, बिल्कुल, तब 44 तो नहीं लगा।
प्रेस क्लब में आज।
जब मेरे राजपूत सभा के भाई के जो वहाँ बैठे हुए थे, जब उन्होंने छुट्टी की मांग की, तब तो पाँच मिनट नहीं लगे 144 लगाने में, तब तो पाँच मिनट नहीं लगे इनको मारपीट करने में। क्या वो सही था? Do you call this democracy? नहीं। सात दिन राजपूत भाइयों को इन्होंने जेल में रखा, राइट, कठुआ जेल में। क्या किया था उन्होंने? उन्होंने सिर्फ इतना बोला, इलीगल टोल को आप हटाइए।
बिल्कुल।
तो ये कौन सी डेवलपमेंट है?
हम्म,
इलीगल चीज़ को इलीगल बोलने पे अगर आप जेल में डाल रहे हैं तो sir this is what happened in Saddam Hussein का रिजीम।
हम्म,
तो ये कहाँ से डेमोक्रेसी होगी? हमारी तो डेमोक्रेसी है ही नहीं। आप इलेक्शन कराइए, अगर आप ही जीत के आते हैं तो well and good, at least कहने को तो होगा कि हाँ हमने अपनी पसंद से आपको लाया है। ऐसे तो आप हमारे सर पे चढ़ के बैठे हुए हैं। सर एक चीज़ ओवर होती है, there something called unwelcome stay. अब एलजी साहब यहाँ आए हैं, his stay is overdue, he has to go back और इलेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। अब मेहमान जब ज़्यादा देर आ जाता है ना घर में, तब प्रॉब्लम हो जाती है।
लोग खुश हैं, जनता खुश है।
मैं तो खुश नहीं हूँ और मुझे नहीं लगता है जनता खुश है, क्योंकि आप रोज़ देखिए प्रोटेस्ट हो रहे हैं। हमारे जे के एस एस बी के बच्चे जो पी एस ओज हैं, उनका प्रॉब्लम है। फिर उसके बाद काफ़ी सारे एन एच एम के बच्चे, एन एच एम में तो मैंने खुद पार्टिसिपेट किया था उनके प्रोटेस्ट में। कितने प्रॉब्लम्स हैं सर। अच्छा, I still remember जब रिजर्व कैटेगरी और कश्मीरी पंडित्स का पीएम पैकेज के लोग थे, तो एलजी साहब ने कहा था टाइम बाउंड मैनर में हम पॉलिसी बनाएंगे। सर साल होने को आ गया, टाइम बाउंड कहाँ है, राइट? आप यहाँ कहीं भी, I can challenge you on this, आप जम्मू में कहीं भी जहाँ कंस्ट्रक्शन हो रही है आप वहाँ जाइए, start date not mentioned, end date not mentioned, supervisor not mentioned. तभी तो बड़े ब्राह्मणा साइड से इतने एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, कोई कोई पूछने वाला नहीं है, बताने वाला नहीं है, राइट? आप इनको जब कुछ पूछते हैं या बोलते हैं कि यहाँ की पर्टिकुलर रोड बहुत ख़राब है, please take a look into it, तो वहाँ से क्या आता है, टेंडर फ्लोट किया है। सर ये एक आईएएस ऑफिसर का ये जवाब, टेंडर फ्लोट किया है, क्या ये मायने रखता है? For God sake at least just look at your position, आप एक आईएएस ऑफिसर हैं, राइट? क्या मेरे को पहले रोड चाहिए, क्या मुझे पहले एम्बुलेंस चाहिए, या पहले मुझे दीवार पे रेड और येलो पेंट चाहिए? बताइए। इंसान जब पैसा आता है तो सबसे पहले राशन लाएगा ना, घर का पेंट नहीं लाएगा। They need to understand this. Sir ये आईएएस ऑफिसर्स हैं, ये बेसिक है, इनको समझाने की क्यों ज़रूरत पड़ रही है? और एक पर्टिकुलर रोड का पैच है, न्यू प्लॉट में एक लिटिल चैम्प्स करके स्कूल है, उसके बाहर की जो रोड है उस पर टाइल है। अब टाइल और रोड का जो गैप है वो थोड़ा सा बढ़ रहा है और उसमें गाड़ियाँ एकदम उछल उछल के जा रही हैं, राइट? गॉड फॉरबिड अगर कभी वहाँ एक्सीडेंट हो गया, और बजरी बहुत पड़ी है, बजरी में क्या होता है, ब्रेक नहीं लगती टू व्हीलर की, गॉड फॉरबिड कोई एक्सीडेंट हो गया, स्कूल की छुट्टी में किसी गॉड फॉरबिड गॉड फॉरबिड किसी बच्चे को लग गई, do you think the safety of a citizen is negotiable? I don't think so. Safety of any individual in a country is non negotiable, that's it. इसमें कोई दूसरी बात नहीं होनी चाहिए, बात खत्म। Is it so difficult for IAS officer to understand this? He is getting money for what? Salary withdraw कर रहे हैं, पर्क्स भी मिल रही है, वो भी विड्रॉ कर रहे हैं, फॉर what? कि आप लोगों के लिए काम कीजिए। क्या लोगों के लिए काम हो रहा है? नहीं हो रहा। वेयर हाउस में दो एक्सीडेंट्स हुए थे पिछले साल, उसमें से एक की जान गई थी। Can that lady come back? क्या वो वापस आ सकती है? जो पुलिस स्टेशन में कस्टोडियल डेथ्स होती है, right? Can that person come back? ये बहुत ईजी होता है कहना, हम जैसे हम वकील हैं, हम भी जब केस लड़ते हैं हम कहते हैं पोस्टमार्टम हुआ, एफआईआर हुआ, ये हुआ। जो इंसान उसकी फैमिली का पीछे बैठा है सर, आप उसकी तरफ देखेंगे ना, वो ऐसे आंसू टपक रहे होते हैं उसके। सो I think जब तक ये नेता ये आईएएस ऑफिसर्स एक वैल्यू नहीं समझेंगे और अपने काम के लिए सीरियस नहीं होंगे, तब तक मुझे लगता है हिंदुस्तान में डेवलपमेंट नहीं होगी। This is not development.
Anna ji, आप हमेशा पानी, बिजली, रोड्स वगैरह को लेकर के जो है वो वीडियोस भी बनाती हैं, बात भी करती हैं। अगर हम बात करें चोरियों की वारदातें जम्मू में लगातार बढ़ रही हैं, ड्रग्स लगातार बढ़ रहा है, ड्रग्स में युवा लगातार इन्वॉल्व हो रहा है, क्या कारण मानती हैं?
सर देखिए, जो जहाँ तक ड्रग्स का सवाल है, पुलिस अपना काम कर रही है, लेकिन जो लोग, मैं यहाँ पुलिस को गलत नहीं मानती, पुलिस अपना काम कर रही है, बहुत अच्छे से कर रही है, लेकिन जो लोग ऐसे ड्रग्स ला रहे हैं अंदर जम्मू में ला रहे हैं, हालांकि जम्मू में पहले ये सब नहीं होता था, लेकिन अब बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो उस पर नकेल कसने के लिए you do something about it.
नहीं था बिल्कुल। हम्म,
Sir ये सारी बात वही मैनेजमेंट की आ जाती है। फॉर एग्जांपल जैसे सेवेंटी फाइव वार्ड्स हैं, ठीक है, सत्ताईस पुलिस स्टेशन है, आप थोड़ा जुरिस्डिक्शन कम करके और पुलिस स्टेशन बना दीजिए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, करेक्ट।
हम्म, बढ़ा सकते हैं बिल्कुल। हम्म, हम्म,
जो वुमेन स्टेशन है, यहाँ सिर्फ एक ही गांधीनगर में है वुमेन सेल, राइट, आप उसको दो तीन कर दीजिए ना, डिवाइड कीजिए ना।
हम्म, हम्म, हम्म,
पुल के इधर आना बहुत मुश्किल है काफ़ी लोगों के लिए, पुल के उस पार भी एक कर दीजिए, चौकी बना दीजिए, पूरा स्टेशन मत बनाइए, डाइवर्सिफाइड चौकी बना दीजिए।
हम्म, हम्म, हम्म,
सब मैनेज करना इतना मुश्किल नहीं है।
हम्म,
This is not some rocket science कि हमको अब आयोटा का फॉर्मूला निकालना है, नहीं, this can be done.
हम्म,
Problem है अगर इनकी नीयत होगी तो, अदरवाइज नहीं।
हम्म,
हम जब अपने घर में होते हैं ना सर, पानी जब हम नीचे वाले टैंक से ऊपर पानी चढ़ा रहे होते हैं, हमको टाइम का पता होता है ना, क्योंकि हमारा घर है।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन हम जब किसी और के घर में जाते हैं तब थोड़ा सा हम लोग ढीले हो जाते हैं कि हाँ भाई ठीक है, कौन सा हमारा घर है।
हम्म,
जब तक हम जम्मू को अपना घर नहीं समझेंगे ना, this is my house, और यहाँ जितना भी जो भी होगा हम सबको प्यार से रहना है, कोई कम्युनल डिसहार्मनी नहीं होनी चाहिए, बाहर का कोई ड्रग डीलर इधर नहीं आएगा, और अगर एक बंदे के साथ प्रॉब्लम होगी हम सारे उसके साथ खड़े रहेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
जब तक हमारे दिमाग में नहीं आएगा ये, nothing will happen, believe me.
हम्म,
हम यहाँ डाइवर्सिफाइड हैं सिर्फ इसी बात को लेके, वो हिंदू है मैं मुस्लिम हूँ, वो डोगरा है मैं कश्मीरी हूँ, वो रूपनगर में रहता है मैं जानीपुर में रहता हूँ, ये ये इन बातों पे हो रहा है।
हम्म,
यहाँ कोई ये नहीं पूछता कि आपकी डिग्री कितनी है, आपने कहाँ तक पढ़ाई की है। यहाँ पहला सवाल होता है आप कहाँ रहते हैं, अपना घर है किराए का घर है।
हम्म, बिल्कुल।
आप बताइए, is this important?
हम्म,
आप आज तक किसी ने यहाँ ये बोला है कि यहाँ इसरो का म्यूजियम होना चाहिए, बच्चे कुछ पढ़ेंगे, museum of national sorry natural history होनी चाहिए, पैलियोलिथिक टाइम्स है, उस सब का आप म्यूजियम बनाइए ताकि बच्चों को समझ में आए, राइट?
हम्म, हम्म,
नहीं, सर दीवार पेंट करने से क्या होगा बताइए मुझे?
हम्म।
वो दीवार का पेंट भी निकल रहा है अब, बाद तीन चार बारिश के बाद दीवार का पेंट निकल जाएगा, फिर what is the point? ये सब नहीं होता है sir. They have to get serious about their job, they have to get serious about the oath that they have taken. मैंने ओथ ली है काम करने की, मुझे सीरियसली करना है।
अन्ना जी, ये जो चोरियों की वारदातें लगातार बढ़ रही हैं और अब तो हाई कोर्ट से भी चोरियों के मामला सामने आते रहते हैं।
जी जी
आपने भी एक दो बार जो है वो शेयर किए थे। अभी कुछ दिन पहले आपकी गाड़ी के साथ भी छेड़छाड़ हाँ, तो ये क्या कारण है, लगातार क्यों ये बढ़ोतरियाँ हो रही हैं चोरी?
जी। टायर स्लैश हो गया। हाँ सर, यहाँ अब इस पॉइंट पे मैं एक ऐसी बात बोलने जा रही हूँ जिसमें हो सकता है काफ़ी वकील भी मेरे अगेंस्ट हो जाए। जो हमारे यहाँ का नीचे कैमरास प्लेसमेंट है वो स्ट्रेटेजिक नहीं है।
हम्म,
अगर एक पूरा एरिया है 360 डिग्री तो I am suppose to put a camera on four sides, right?
hmm,
लेकिन यहाँ कैमरा सिर्फ एक साइड में है, बाकी का साइड खाली है।
हम्म,
अब उस साइड में जब पार्किंग ख़त्म हो जाएगी तो पीछे के साइड में ही बाकी गाड़ियाँ लगाएंगी, राइट?
हम्म,
जब वो अंडर सर्वेलेंस नहीं है तो गलती किसकी है?
हम्म,
बार टीम की।
हम्म,
इस बात को लेके काफ़ी वकील मेरे अगेंस्ट हो जाएंगे, पर bar team is not doing up to the mark, it's not doing its work up to the mark, it has to step up.
hmm. हुआ क्या, मतलब आपकी गाड़ी को कट मारा गया टायर को, क्या हुआ?
Sir वो टायर का नीचे से ना कट मारा के it was a very big cut, तो कोई बात नहीं, ठीक है।
हम्म। मतलब क्या लगता है आपको, क- किसी ने मतलब कोई अ, किसी हथियार से या कुछ ऐसा किया है या कैसे?
सर I don't know किस तरीके से किया है, लेकिन वो जैसे होता है ना ब्लेड का एक लंबा सा कट मारना, बिल्कुल वैसे ही कट मारा था।
किस तरह का कट? ब्लेड का कट।
चलो खैर कोई बात नहीं, चलता है। अगर बार टीम को थोड़ी सी भी अक्ल होगी तो वो एक्शन लेगी, अगर नहीं लेना होगा तो ठीक है। आज मेरा टायर कटा है, जब इंसान वही होता है ना, जब गलती पे आप काबू नहीं कर पाते हैं तो गलतियां बढ़ती जाती है। आज मेरा टायर कटा है, हो सकता है कल को उसको बार टीम से खुंदक हो जाएगी तो इंसान जो भी होगा वो बार टीम के टायर काटेगा, शायद तब एक्शन लेंगे।
लेकिन अब पहली नहीं है कि आपके साथ ऐसा हुआ, कई बार हमने चोरियां, किसी का बैग चोरी हो रहा है, किसी की बाइकें चोरियां हो रही हैं।
चोरियां भी होती है सर यहाँ। हाँ, यहाँ एक हमारे नायब कोटी हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगी, उनकी बाइक चोरी हो गई।
हम्म,
क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ।
हम्म,
सामने सामने सीसीटीवी में दिख रहा है, बंदा क्यों नहीं पकड़ा गया अभी तक? दूसरी बात, यहाँ जो हमारे नितिन बख्शी सर हैं, उनका बैग चोरी हो गया, कुछ नहीं हुआ, नहीं आया अभी तक बैग वापस।
हम्म, बैग चोरी हो गया, बिल्कुल। हम्म,
मतलब आपका अपना कोर्ट is not safe.
हम्म,
क्या आप लोगों को ये बता रहे हैं कि आपका कोर्ट सेफ नहीं है?
हम्म। अ, क्या एक मैसेज रहेगा आपका, और क्या आने वाले समय में अन्ना दुरानी जिस तरह से सोशल एक्टिविस्ट के रूप में काम करती हैं?
नहीं sir, I am not a social activist, I am an aware citizen. मेरा जो हक है अगर वो मुझे नहीं मिल रहा है, I ask for it.
हम्म,
I am not an activist, nobody is an activist. Activism तब होता है जब आपके पास बहुत टाइम हो, आप बिल्कुल उसी में अपना पूरा का पूरा टाइम निकाल देते हैं। मुझे अब मेरी वकालत करनी है। I am so sorry मैंने आपके बीच में टोका।
नहीं नहीं, मैं जानना चाहता था आपसे, क्या आने वाले समय में आप सियासत में भी आएंगी?
मुझे नहीं नहीं नहीं
क्योंकि सियासत में अगर आएंगे, अच्छे लोग आएंगे, तभी तो सियासत बदलेगी।
सर, जो हमारे अभी के लोग हैं ना, ये भी अच्छे हैं, इनकी सिर्फ नीयत चेंज होने में, जिसको कहते हैं ना डेवलपिंग कॉन्शियंस, अगर थोड़ी सी कॉन्शियंस अपनी चेंज कर लेना, they do wonders. ऐसा नहीं है ये लोग काम नहीं कर सकते, ये लोग काम कर सकते हैं। And I would like to mention, जैसे रविंद्र रैना सर हैं, करेक्ट? ऐसा नहीं कि वो इंसान काम नहीं कर सकता, वो काम कर सकता है और रातों रात यहाँ के रोड्स ठीक करवा सकता है। क्यों नहीं करवा रहे वो? क्यों नहीं करवा रहे?
दावे तो दावे तो बड़े बड़े करते हैं वो भी।
So that is their fault. नीयत कोई कैसा भी हो, अच्छा हो बुरा हो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इंसान का जो काम दिया गया है आप वो कीजिए, that's it. I am not concerned with आपको पॉलिटिक्स लड़नी है, आपको आ, किसी के घर जाना है, आपको कोई स्पीच देनी है, doesn't matter. You are a politician, your job is to take care of the basic amenities of people. आपका वो काम है, आपको पैसे दिए जाने हैं, आप काम कीजिए, बाकी मुझे कोई लेना देना नहीं है। मैं, आप, हम सारे we are citizens of India. हमारा ये आर्टिकल 21 है right to life. Right to life में क्या आ जाएगा? जीने का अधिकार। अच्छी रोड होगी तो जीने का अधिकार होगा। रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट किसी को नहीं चाहिए। कोई भी सुबह उठ के ये नहीं चाहता कि आज ही मैं किसी की गाड़ी को मारूंगा, नहीं। राइट टू लाइफ में खाना पीना, रहना, shelter, protection, education, health, road safety, ये सारा आ जाता है। अनफॉर्चुनेटली पॉलिटिशियंस को किताब देने की ज़रूरत है कि वो खोले, पढ़े, इंटरप्रेट करे और समझे कि उनका काम क्या, उनको आगे क्या करना है। बाकी वो अपने फ्री टाइम में क्या करते हैं, I am least bothered. सिर्फ काम, जिस चीज़ का उनको पैसा मिल रहा है वो काम करे, जो उन्होंने ओथ ली है उस पर वो काम करे एंड मेक पीपल हैप्पी, बस। बाकी इसके लिए अगर सबको अपोजिशन में खड़े हो जाना है, most welcome to do it, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
बिल्कुल, चलिए शुक्रिया हमारे साथ बातचीत।
Thank you sir.
तो ये थी हमारे साथ Advocate Anna Durani जी। आपकी इस सब पे क्या राय है? अभी अपनी राय जो है ज़रूर साझा कीजिएगा। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहें News sehar India. मैं अरफाज़ मडैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।